इससे पहले के वीडियो में आपने देखा कि किस तरह से हम ब्रश की सेटिंग का यूज़ करते हैं और उसकी प्रॉपर्टी में कैसे हम चेंज करते हैं ताकि हमारा जो मॉडल बने वो अच्छा बने। तो एक बार रिपीट करते हैं, ये ब्रश यहाँ पर आ रहा है तो यहाँ पर बी प्रेस करोगे या फिर आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपकी बहुत सारे ब्रशेज आ जाएंगे। ये धीरे धीरे आप देखोगे कि कौन सा ब्रश हम कब यूज़ करते हैं। उसके बाद में ये ब्रश के यहाँ पर स्ट्रोक एंड अल्फ़ा वगैरह आते हैं साथ में। यहाँ आ, कुछ Z add, Z sub, Z intensity, focal, draw size, ये सब क्या होते हैं ये हमने ब्रश के वीडियो में आ, सारे कवर किए हुए हैं, आप लोग देख लेना। तो आज हम आ, इसके ब्रश के साथ में कुछ और टूल्स देखेंगे जिनका यूज़ करके हम अच्छी स्कल्पटिंग कर सकते हैं। तो देखिए हमारे पास डिफ़ॉल्ट ब्रश जो स्टैंडर्ड ब्रश होता है वो जब हम ZBrush ओपन करते हैं तो स्टैंडर्ड ब्रश आता है। अगर इस पर हम स्कल्पटिंग करेंगे तो ये देखिए स्कल्पटिंग हो रही है, ये यहाँ पर ध्यान रखना इसके डिवीज़न आपको बढ़ाने पड़ेंगे। तो डिवीज़न अगर नहीं बढ़े हुए हैं तो स्कल्पटिंग नहीं होगी। शिफ्ट के साथ एफ बटन प्रेस करोगे तो आपको डिवीज़न दिखेंगे यहाँ पर, ये देखिए। तो अगर हम कंट्रोल डी करते हैं तो इसके नंबर ऑफ डिवीजन्स बढ़ते जाएंगे। शिफ्ट डी से नंबर ऑफ डिवीज़न कम होते जा रहे हैं। तो अगर डिवीज़न कम है तो ब्रश हमारा ठीक से काम नहीं करेगा, राइट। तो आपको डिवीज़न बढ़ाने पड़ेंगे अगर आपका लगता है कि ब्रश अच्छे से काम करे। तो हमने यहाँ पर शिफ्ट एफ प्रेस कर दिया है ताकि आपको वो डिवीज़न ना दिखाई दे। तो नंबर ऑफ डिवीज़न हमने पहले से बढ़ा के रखे हुए हैं। अब इस पर हम ब्रश चलाते हैं तो देखिए ये ब्रश जो चल रहा है ये यहाँ पर अच्छा ब्रश चल रहा है, लेकिन जैसे हम चला रहे हैं उसी एंगल पे और उसी साइड में चल रहा है। तो हम चाहते हैं इसमें symmetry का यूज़ करें। तो हमने देखिए हमने अभी दोबारा से जो ब्रश चलाया है वो कुछ इस टाइप से चल रहा है। देखिए हमारी symmetry बन रही है, बिल्कुल एक जैसा ये साइज़ बन रहा है। फिर से आप देख सकते हैं साइज़ थोड़ा सा ब्रश का बड़ा कर लेते हैं। यहाँ पर कुछ भी बनाएंगे आप, एक symmetry बन रही है ये, ठीक है। अभी तो नहीं बन रही थी, फिर से बनाते हैं। ये ये देखिए अब नहीं बन रही है। अब देखिए ये कैसे बनी, तो इसको बोलते हैं symmetry. आप अपने कीबोर्ड से एक्स बटन को प्रेस करेंगे तो आप देखिए जैसे हम एक्स बटन को प्रेस करेंगे यहाँ पर एक्स, तो देखिए इसके साइड में एक दूसरा दूसरी symmetry बन गई, रेड कलर का एक पॉइंट आ रहा है दूसरे साइड में। एक्स को अगर फिर से क्लिक करोगे तो वो गायब हो जाएगा, अभी symmetry नहीं बन रही है। तो आपको अगर symmetry चाहिए तो आप एक्स को क्लिक करेंगे, आपकी symmetry एक्टिवेट हो जाएगी। और अब आप जब ब्रश को चलाएंगे तो वो देखिए एक साथ दूसरे साइड में भी चल रहा है, ठीक है। तो अब ये कैसे हो गया, ब्रश का साइज छोटा बड़ा करके हम इसमें symmetry को और भी ज़्यादा डायनेमिक बना सकते हैं इस तरह से ये, जी। तो कोई भी डिज़ाइन यहाँ से हम इसे ड्रॉ कर सकते हैं आसानी से। अब देखिए इसको और एक्सप्लोर करते हैं। तो अभी जो आप symmetry बना रहे हो केवल इस साइड में बन रही है, यहाँ पर नहीं बन रही। आप इधर अगर बनाओगे तो symmetry इस साइड में बन रही होगी, देखिए, ठीक है। अब ये डायरेक्शनल है, तो डायरेक्शन कौन सी है, यहाँ नीचे आपको गिज्मो दिखाई दे रहा है, एक्सिस दिखाई दे रहे हैं। यहाँ देखिए रेड कलर की लाइन एक्स एक्सिस है, ब्लू कलर की लाइन जो आ रही है ये जी एक्सिस है, और इसके ऊपर टॉप पर एक लाइन आ रही होगी, आ, उसको हम वाई एक्सिस बोलते हैं। तो ट्रांसफॉर्म में आपको जाना है। यहाँ पर देखिए जब हम एक्स प्रेस करते हैं तो ये एक्टिव symmetry ऑन हो जाती है। देखिए एक्स प्रेस कर रहे हैं तो एक बार ही ये ऑन हो रहा है, एक बार ऑफ हो रहा है। तो जब ये एक्टिव symmetry ऑन होता है तो एक्स एक्सिस पे बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑन होता है, राइट। हम इसको एक्सिस को चेंज कर सकते हैं। यहाँ से वाई एक्सिस पे अगर हम symmetry को लगाते हैं तो वाई एक्सिस क्योंकि ऊपर नीचे है इसका एंगल, तो हम अगर ऊपर कोई चीज़ बनाएंगे, साइज थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, अगर इधर कोई चीज़ स्कल्प्ट करेंगे हम ब्रश से यहाँ पर, तो देखिए दूसरे एंगल पे वाई के दूसरे एंगल पे अपने आप अपडेट हो रहा है, ठीक है। आप कहीं पर भी कर सकते हैं। चलिए इस फेस पे करते हैं कुछ अपडेट। यहाँ पर इधर हमने अपडेट किया तो देखिए बॉटम वाले में अपने आप अपडेट हो रहा है क्योंकि Y axis up and down है, राइट। हम यहाँ से एक्सिस चेंज कर रहे हैं, यहाँ पर वाई को हटाते हैं, जी एक्सिस चाहिए, जेड एक्सिस, तो जेड एक्सिस आप देखोगे यहाँ पर ये ब्लू लाइन आ रही है, मतलब फ्रंट में और बैक में। तो अगर आप इधर कुछ बनाते हो तो देखिए बैक साइड में अपने आप बन रहा होगा, तो आपकी मेहनत कम हो गई और आपका काम अच्छा हो गया, टाइम भी बचेगा। आप एक साथ एक से ज़्यादा symmetry को ऑन कर सकते हैं, जैसे जेड और वाई में हमें चाहिए। तो अभी हम जब symmetry लगाएंगे तो देखो ऊपर नीचे एक तो symmetry बन रही है और आगे पीछे बन रही है, ठीक है। ऊपर नीचे वाई एक्सिस है, आगे पीछे ये जेड एक्सिस है। आप एक्सिस को इनका कॉम्बिनेशन चेंज कर सकते हैं। आप एक्स वाई में अगर बनाना चाहते हैं तो जब आप बनाएंगे यहाँ पर तो देखिए ये ये symmetry एक्स एक्सिस में जा रही है और ये ऊपर नीचे वाई एक्सिस में जा रही है। आप ये भी कर सकते हो कि जेड एक्सिस, तीनों एक्सिस एक साथ बना सकते हो। तो आप देखोगे सारे कॉर्नर पर एक साथ काम हो रहा है, जबकि हम एक जगह ही ब्रश चला रहे हैं, ये देखिए। तो इससे आपका काम और भी आसान हो जाता है। देखिए हर कॉर्नर पे आपका काम हो रहा है ये, ठीक है। चलिए इसके अलावा थोड़ा सा और हम देखते हैं यहाँ पर कुछ बेनिफिशियल। अगर आपको कोई सर्कुलर फेस आ रहा है, है ना, कोई सर्कुलर वे में आपको आ, काम करना है, तो आप ट्रांसफॉर्म में जाएंगे, यहाँ से ये सारे हटा देते हैं, एक ही रखते हैं एक्सिस। नीचे एक ऑप्शन और आ रहा है रेडियल। ये रेडियल symmetry क्या होती है, ये गोल गोल राउंड बेस पे एंगलिक, मतलब आपके सर्कुलर वाइज ये डिज़ाइन बनाएगा। तो जैसे एक्स एक्सिस है तो एक्स एक्सिस तो मेरा ये था, तो एक्स एक्सिस के अलोंग में ये symmetry बना रहा है। तो देखिए यहाँ पर ये कितने पॉइंट आ रहे हैं। ब्रश का साइज़ अगर हम छोटा करते हैं और इतने पॉइंट पे symmetry बनाना चालू करते हैं तो देखिए एक साथ ये बिल्कुल सिमेट्रिकली बना रहा। हम यहाँ पर स्कल्प्ट करने की कोशिश करते हैं। तो इससे आप और भी ज़्यादा एक्सपेंड कर सकते हो अपने डिज़ाइन को। बहुत ही जल्दी आप अपने डिज़ाइन को थोड़ा सा, ये देखिए डिज़ाइन, ये रेडियल डिज़ाइन आप बना सकते हो। तो ऐसी कोई भी डिज़ाइन जो ऐसे सर्कुलर वे में है आप बना सकते हो। तो अगर हमें चाहिए कि हम इस ऊपर वाले फेस पे बनाना चाहें तो आपको ट्रांसफॉर्म में जाना है, रेडियल तो लगे ही रहना है, बस ये ऊपर से ये एक्सिस चेंज करना, वाई एक्सिस में चाहिए तो देखिए वाई एक्सिस में आप बना सकते हो। ये आपको अगर चाहिए इस वाले एक्सिस में तो ये हमारी फ्रंट एंड बैक वाली है, तो इसके लिए हमें जी एक्सिस को ऑन करना पड़ेगा और रेडियल तो ऑन है ही। तो हम यहाँ पर चलते हैं, यहाँ पर भी ऐसे देखिए बना सकते हैं कुछ भी, एनीथिंग। तो इसके थ्रू बहुत ही हमें हेल्प मिल जाती है अपने स्कल्प्ट को करने में। तो अब यहाँ पर जब आप रेडियल symmetry यूज़ कर रहे हैं तो देखिए बगल में एक ऑप्शन आ रहा है रेडियल काउंट का, मतलब आपको कितने रेडियल फ्रिक्वेंसी में कितने डॉट चाहिए। तो अभी आठ हैं, यहाँ पर आप काउंट कर सकते हो, ये आठ डॉट चल रहे हैं। आपको अगर कम या ज़्यादा चाहिए तो आप यहाँ से डॉट को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। लेट्स कि हमें अट्ठारह चाहिए तो देखिए ये अट्ठारह आ गए। ये हो सकता है ऐसा कुछ डिज़ाइन आपको बनाना हो, तो यहाँ से हम ट्रांसफॉर्म में जा कर के फिर से इसका symmetry चेंज कर सकते हैं। ये ये देखिए आपको लगता है, आप चलिए यहाँ पर हम मॉडल चेंज करते हैं। ये स्फेरिकल शेप है, यहाँ पर symmetry देखिए, जैसे हमने मॉडल लेयर चेंज करी यहाँ पर अब हमारे पास symmetry गायब हो चुकी है। अगर हम चलाते हैं यहाँ पर ब्रश तो symmetry नहीं है, यहाँ पर ऑन ही नहीं है, क्योंकि symmetry हर एक लेयर पे अलग ही सेट होती है। तो इस लेयर पे तो symmetry थी, हमने ऑन किया हुआ था, देखिए अभी भी ऑन है, लेकिन जैसे हमने लेयर चेंज करी symmetry गायब हो गई। तो इस लेयर पे अगर symmetry चाहिए तो आपको फिर से एक्स प्रेस करना पड़ेगा और symmetry को यूज़ करना पड़ेगा। बन गई यहाँ पर। तो इस तरह से हमने यहाँ पर symmetry बना ली। नोज़ बनाने के लिए यहाँ नोज़ बनाते हैं और यहाँ पर इस तरह से थोड़ा सा कान बनाने के लिए और थोड़ा सा यहाँ पर कान बना लेते हैं। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे। नेक्स्ट हमें क्या करना है और इसमें चीज़ें देख सकते हैं। तो जो भी मॉडल हमारा है, लेट्स की एक ये मॉडल है, अब ऐसे मॉडल में कॉस्ट्यूम है ये, तो ये दोनों साइड में हमें symmetry चाहिए होती है। तो अब हमें एक्सिस चेक करना होगा कि कौन सी एक्सिस है। तो देखिए हमने आपको पहले ही बता रखा है, ये एक्स एक्सिस है, ये जी एक्सिस है ब्लू कलर का, और जो पीछे यहाँ पर एक ग्रीन लाइन दिख रही है वाई एक्सिस है। वाई एक्सिस मतलब ऊपर नीचे अगर आपको symmetry चाहिए।
लेफ्ट राइट में चाहिए एक्स एक्सिस और आगे पीछे चाहिए तो जी एक्सिस। तो हमको अगर यहाँ पर देखें तो आप देख के ही बता सकते हो कि हमको लेफ्ट राइट में symmetry चाहिए, मतलब एक्स एक्सिस में। तो इस ट्रांसफॉर्म में जाना है आपको, यहाँ पर एक्टिव symmetry को क्लिक करना है। ये एक्स में बाय डिफ़ॉल्ट लग के आ रहा है। ब्रश का साइज़ हम छोटा बड़ा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं और यहाँ पर आप अगर इस पे काम करोगे तो ये एकदम सिमेट्रिकल वे में आपका बन रहा है, देखिए। और अगर यहाँ पर symmetry आपने यूज़ नहीं करी तो आपका जो मॉडल है ना वो अलग से ही दिखाई देगा, क्योंकि आपको बनाना था सिमेट्रिकल, लेकिन वो सिमेट्रिकल बनाने। आप पीछे इसके बम्प में भी काम कर सकते हो, जो कि सिमेट्रिकल ऑर्डर में ही करना पड़ेगा। ब्रश का साइज़ आपको छोटा बड़ा करना होगा और वो काफ़ी बड़ा हो रहा है साइज, थोड़ा सा और छोटा, और थोड़ा सा बम्प एरिया में आपको काम करना पड़ सकता है। देखिए यहाँ पर, देखिए एक साइड में ही जा रहा है, क्यों? क्योंकि हमने एक्सप्रेस कर दिया है कीबोर्ड से। तो आप इसको फिर से एक्सप्रेस करोगे, ये डॉट्स आपको दिखने लगे, आपको पता लग जाएगा कि डॉट्स अगर दिख रहे हैं तो symmetry ऑन हो गई है। तो इस तरह से आप सिमेट्रिकल ऑर्डर में काम करेंगे। कोई भी चीज़ है आपको एक्सिस चेक करना है, किस एक्सिस में चाहिए, रेडियल हो या लीनियर symmetry हो, दोनों में से आपको एक्सिस चेक करना है। ठीक है, अगर आपके पास एक्सिस है तो आप काम कर सकते हो। हम चलो साइज़ छोटा करते हैं यहाँ पर और यहीं पर कुछ और डिज़ाइन देने की कोशिश करते हैं। लेट्स की यहाँ से तो ये सिमेट्रिकल ऑर्डर में चल रहा है, इसलिए ऐसा चल पा रहा है। आप कुछ भी ऐसा कर सकते हो, यहाँ पर कुछ स्क्रैचेस से आप डाल दो तो दोनों साइड में चल रहे हैं ये स्क्रैचेस, ये देखिए। इससे आपकी Sculpting पे और बेनिफिशियल और ज़्यादा वैरायटी मिलेगी और थोड़े से अच्छे आप स्कल्प्ट आर्टिस्ट बन जाएंगे, राइट। तो इस तरह से आपने देखा कि कैसे हम symmetry का यूज़ करते हैं और मॉडल को हम अच्छा बनाते हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में, ब्रश के कुछ और ऑप्शन देखेंगे, कुछ और वैरायटी को। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.